उत्तर प्रदेश में चुनाओ आने वाले हैं और इसके मद्दे नजर राजनेतिक प्रचार दुश प्रचार अपने चरम पर है हाल ही में बीजेपी के आईटी सेल हेड अमित मालविया ने स्पी लीडर और पूर्व मुख्य मंत्री अखिलेश यादव का छोटा सा 18 सेकंड का विडियो ट्वीट किया और दावा किया कि अखिलेश यादव ने कहा कि जिन्ना ने भारत को आजादी दिलाई थी बीजेपी के अन्य सदस्यों और समर्थकों ने भी ये विडियो काफी शेयर किया था पर सच क्या है असल में अखिलेश यादव की पूरी स्पीच का ये एक छोटा सा हिस्सा है ओरिजिनल विडियो को सुनने से साफ हो जाता है कि अखिलेश यादव की बातों को गलत तरीक के से संदर्वित किया जा रहा है असल में वो सदार पटेल जवाहरलाल नहरू माहत्मा कांदी और जिन्ना सभी की बात करते हैं लेकिन वाइरल वीडियो की शुरुआत जिन्ना से होती है इससे पहले वाला हिस्सा काट दिया गया है अंधेटि जुहां जमीन कॉशांते थी जमीन पजांते थी जमीन को पञड़ करके सहसे दे लेते थी वो के समय लेति है इसलिए आर्यच में के लांस पहले आते हैं लोग पुर्ष के boy बातों पढूल की जमाहा लेत regional system किसी समस्मा में पढ़कर के वैस्टर बढ़कर के आए थी। एक ही जगे पक्तावाई लिखाई कि वो वैस्टर बनी। उन्होंने आजादी दिलाई। उन्हें किसी की तरीके से किसी का भी संदर्श करने पड़ा हुआ तो वो किशें नहीं है। एक विशाध्रा जिसने पावंदी दगाई। अगर किसी ने पावंदी दगाई थी तो लोगों को सदापने कि विशाध्रा पे पावंदी दगाने की ताम किया। तो जैसा कि आपने अभी सुना अखिलेश यादव की स्पीच का एक हिस्सा काट कर ऐसा दिखाने की कोशिश की गई कि वो मुहमद जिन्ना द्वारा देश को आजादी दिलाने की बात कर रहे थे असल में उन्होंने और भी कई लीडर्स का नाम लिया था ये विडियो तो अधूरा था लेकिन क्या अखिलेश यादव द्वारा जिन्ना का जिक्र सही था इतिहासकार इर्फान हबीबी ने हमें बताया कि मुहमद जिन्ना 1910 और 1920 की दशक में और अपने शुरुवाती दौर में एक स्वतंत्रता से नानी थे उन्हें हिंदू-मुस्लिम एकता का इंबास्टर भी कहा जाता था लेकिन बाद में मुस्लिम लीग को मजबूत करने के लिए और देश को विभाजित करने के लिए जो साम्रदायक फेज आया वो भी मुख्य रूप से उन्हीं का किया कराया था अखिलेश यादफ की एक ऐसी टिपनी थी जिसे टाला जा सकता था क्यूकि हम जानते हैं कि फाक्स को ऐसे तोड़ मडोर कर पेश किया जाता है जिन्ना ने जो काम किया उस वज़े से वो हमेशा विभाजनकारी वेक्ती ही रहेंगे कि झाला जाद आए जाद पाला जाद पाला जाद जा वेक्ती है